जय हिंद दोस्तों, Kuldeep Singh here. Welcome to the Sarthi main series for HPS, जहाँ पे हम लोग we are trying to ensure कि आपका वैल्यू एडिशन हो सके for your HPS mains examination. और गाइज ये जो है this is going to be the second session on environment. So पहले सेशन में मैंने आपको कुछ जो है मॉडल क्वेश्चंस दिए थे, थोड़ा बहुत हमने ट्रेंड्स के बारे में डिस्कस किया था। आज भी जो है मैं आपको कुछ आपको आंसर देने की कोशिश करूंगा, मॉडल आंसर एक देने की कोशिश करूंगा और आपको कुछ क्वेश्चन जो है वो प्रैक्टिस के लिए देने वाला हूँ। अगेन ड्रिल वही रहेगी कि आपको क्या करना है, you have to write those answers, एक पीडीएफ बनाना है और आपको जो नंबर हमने दिए हुए हैं उस पर आपको सेंड करना है। हम लोग आपको जो है वो आंसर्स चेक करके देंगे, साथ साथ में एक वॉइस नोट भी डालेंगे so that this can help you out in improving your marks, improving the structuring of your answer और कहीं ना कहीं आपको जो है बेटर मार्क्स मिल सकें आपके HPAS Mains में गाइस। तो चलिए सेशन uh, को हम लोग फटाफट से करते हैं start. This is going to be the second session and start करने से पहले ऑब्वियसली आपको पता है कि आपको एप्लीकेशन uh, डाउनलोड करनी है, सो डाउनलोड जरूर करिए। आपके लिए एचएस के लिए बहुत सारा कंटेंट वहाँ पे पड़ा हुआ है, पेड भी, फ्री ऑफ कॉस्ट भी, सो आप अपने हिसाब से जो है इनको यूज़ कर सकते हैं। सो, मैंने आपको ये पर्टिकुलर एरिया या ट्रेंड्स बताए थे कि आपको एनवायरनमेंट से कहाँ कहाँ से क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं। सो पिछले चार पाँच साल के हमने ट्रेंड देखे थे ब्रॉडली, तो यहाँ पे आपने देखा था कि ऑलमोस्ट फोर्टी मार्क्स का जो एनवायरनमेंट का पोर्शन है या फोर्टी मार्क्स का आपका जीएस पेपर थ्री का जो पोर्शन है, this is coming from environment. और इसमें आपको ब्रॉडली जो है आ, आ, तीन से दो से तीन आपको मीडियम क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं और दो से तीन ही आपको जो है शॉर्ट क्वेश्चन देखने को मिलते हैं ऑफ फोर मार्क्स एंड और ऑफ एट मार्क्स। ठीक है, सो इन्हीं को हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, फोर मार्क्स और एट मार्क्स के क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर रहे हैं। हम लोगों ने ब्रॉडली ये भी देखा था कि कौन कौन से एरियाज जो है वो इंपॉर्टेंट है जहां से एक क्वेश्चन निकल के आ सकते हैं। सो हमने ये टॉपिक्स देखे थे जैसे कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन रामसर के ऊपर हम लोगों ने देखा था बहुत सारी क्वेश्चन आया है, U N F triple C या इस तरह की जो कन्वेंशन जो न्यूज़ में चल रही है उनके ऊपर क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। नेशनल स्टेट्यूट्स हैं जैसे कि Environment Protection एक्ट है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है, इन जैसे एरिया से क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं। कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज जैसे वाटर, एयर, सॉइल, इनके ऊपर आपको क्वेश्चन देखने को मिले हैं। नेशनल प्रोग्राम्स जो हैं जैसे कि आपका national action plan on climate change है, और जैसे कि अब हम लोग जो है सोलर अलायंस की बात करें, इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, वन पावर वन ग्रिड की बात कर रहे हैं, तो इसके ऊपर है। Then protected areas हैं आपके नेशनल, जैसे आपका Biodiversity रिजर्व्स है, बायो रिजर्व्स है, आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, नेशनल पार्क्स है, टाइगर रिजर्व्स है, इनके ऊपर आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। एंड फाइनली सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक की एरिया निकल के आ रहा है जिसमें कि आप देखो कि भाई सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है, सस्टेनेबल इरिगेशन प्रैक्टिसेस है, इनके ऊपर आपको ब्रॉडली जो है क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। ठीक है जी, तो ये इस बारी भी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप भी अगर आप करंट अफेयर्स रिवाइज कर रहे हैं तो इन एरियाज को आप जो है रिवाइज करना, इन एरियाज को फोकस में रख के रिवाइज करना, और अगर आप अपना एनवायरनमेंट रिवाइज कर रहे हैं तो भी इन एरियाज को फोकस करके रिवाइज करना। It will help you to revise comparatively better and will definitely help you out in your mains examination. तो चलिए, पिछली बारी मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था कि why COP 27 is a lost opportunity with respect to the Building a strong and sustainable action plan on climate change is concerned. So भाई क्लाइमेट चेंज हमें पता है कि भाई इट इज़ रियल एंड ये हो रहा है, एंड इसके लिए हमने जो है U N F triple C United Nation Framework Convention on Climate Change, ये जो है कन्वेंशन बना रखी है, जिसके ऊपर जो है हम लोग क्या करते हैं हर साल बैठते हैं, जिसे हम लोग, आ, ये पार्टी जो है जितने भी नेशन इसकी जो पार्टीज है वो हर साल बैठते हैं, जिसे हम लोग कॉप बोलते हैं। कॉप पार्टीज जो है टोटल जो है सत्ताईसवीं बार बैठ रही हैं, इस बार ये अभी जो सत्ताईसवीं बार बैठ के हटी है। और यहाँ पे जो है हम लोग क्या कर रहे हैं, we are trying to ensure कि हम लोग अपने कार्बन इमिशन को कम कर सके, कार्बन फुटप्रिंट को कम करें और एक सस्टेनेबल फ्यूचर की तरफ बढ़े। तो कॉप 27 में जो है बहुत सारे डिसीजन लिए जाने थे, बट वो डिसीजन नहीं लिए जा पाए बिकॉज ब्रॉड कंसेंसस हम लोग नहीं बना पाए थे। तो उसके ऊपर जो है ये क्वेश्चन दिया गया था गाइज। अगेन इस क्वेश्चन को मैं मतलब आपके लिए सॉल्व करने वाला था बिकॉज बहुत सारे बच्चों का डिमांड आया था, बट, uh, संतोष सर ने यहाँ पे थोड़ी सी बाजी मार ली और उन्होंने बेसिकली ये क्वेश्चन को ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है। एक्चुअली उन्होंने क्लास में लिया था तो क्लास का एक्सर्ट वहाँ पे हम लोगों ने लिया है। तो बहुत ही ब्यूटीफुली सर ने एक कॉप 27 के ऊपर वीडियो रखा है which is there available in our channel. तो आप, अ, अगेन आज मैं आपको सॉल्व करने वाला था बट अभी इसको हम सॉल्व नहीं करते। Let us give you this question, आप इसे जो है इस वीडियो को देखने के बाद फिर दोबारा सॉल्व करो, इस क्वेश्चन को काफ़ी अच्छे से आप जो है आंसर कर पाओगे। सो संतोष सर ने बहुत बढ़िया किया है एंड आप जाके इनकी वीडियो ज़रूर देखें। एनीवेज कोई और क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं फिर। What is biodiversity hotspot and highlight the hotspots in India? कौन कौन से हाई हॉटस्पॉट्स आपको देखने में मिलते हैं? सो हमने देखा कि Biodiversity एक काफ़ी की एरिया रहा है, ऑलमोस्ट हर साल हम लोगों को क्वेश्चन देखने में मिला है। पिछले चार पाँच सालों में एटलीस्ट दो बार ही हमको क्वेश्चन देखने में मिला है। सो Biodiversity हॉटस्पॉट जो है वो होता क्या है एंड हाईलाइट जो भी हॉटस्पॉट्स इंडिया में देखने को मिलते हैं। तो गाइज इसका इंट्रोडक्शन कैसे करेंगे? इंट्रोडक्शन हम लोग डेफिनेशन इंट्रोडक्शन रखेंगे यहाँ पे कि it was coined by Norman Myers 1988 में। एंड Biodiversity हॉटस्पॉट जो है वो एरियाज है जहाँ पे हाई स्पीसी रिचनेस देखने को मिलती है और हाई डिग्री ऑफ एंडेमिज्म देखने को मिलता है। ठीक है जी, endemism as you already know, endemism का मतलब होता है कि कोई जीव जो है वो उसी पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में मिलता है, तो हम बोल देते हैं कि ये जीव जो है it is endemic to that particular area only. ठीक है जी, तो बेसिकली एक्सक्लूसिविटी होती है वो पर, उस पर्टिकुलर जानवर की या उस पर्टिकुलर जीव की उसी पर्टिकुलर एरिया में। ठीक है जी, सो नॉर्मन मायर्स ने कंसेप्ट दिया था 1988 में। ये बोलते हैं, मतलब मैं इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं, आंसर फॉर्मेट में बताऊंगा आपको कि इन्होंने बेसिकली बोला था कि भाई वर्ल्ड में हम लोग हर जगह को कंजर्व नहीं कर सकते, बट हम लोग कुछ ऐसे एरियाज़ को फाइंड आउट कर सकते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा Biodiversity, बहुत ज़्यादा स्पीसी रिचनेस देखने को मिलती है। एंड अगर हम उन एरियाज को कंजर्व करें तो हम लोग अपने जो Biodiversity है उसको ब्रॉडली कंजर्व कर सकते हैं। ठीक है जी, तो ये नॉर्मन मायर्स ने बोला था। अगर आपको यहाँ पे और आइडिया पता है नॉर्मन मायर्स का, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पे बेसिकली एक फ्लो चार्ट बना सकते हैं। बेसिकली आप कैसे बोल सकते हो, जैसे कि क्राइटेरिया आप ऐसे लिख सकते हो क्राइटेरिया फॉर Biodiversity हॉटस्पॉट, इस तरह करके आप क्राइटेरिया दे सकते हो और दो ब्रॉड क्राइटेरिया जो है उसके वो आप दे सकते हो। एडिशनल Information दे रहे हैं सो that, क्योंकि देखो बच्चों को सबको जो है क्वेश्चन हम लोग इतना डिफिकल्ट नहीं देख रहे हैं, क्वेश्चन बहुत ईजी आ रहा है, तो थोड़ा सा एज लेने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, अपना थोड़ा Information दिखा सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा नॉलेज हम लोग दिखा सकते हैं और टॉपिक से डेविएट हुए बिना, ठीक है जी। तो Biodiversity हॉटस्पॉट क्या हमने बता दिया, नॉर्मन मायर्स ने दिया था 1988 में स्पीसी रिचनेस के लिए, हाई डिग्री ऑफ एंडेमिज्म के लिए। क्राइटेरिया क्या है बेसिकली Biodiversity हॉटस्पॉट का कि एटलीस्ट एटलीस्ट 1500 स्पीसीज होनी चाहिए of vascular plants, endemic vascular plants, ठीक है जी, एंडेमिक वेस्कुलर प्लांट्स की होनी चाहिए और एटलीस्ट 70% जो हैबिटेट है उसका डिस्ट्रक्शन हो चुका होना चाहिए, ठीक है जी, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन। तो ये जो है बेसिकली की क्राइटेरिया है जिससे कि हम लोग किसी भी एरिया को Biodiversity हॉटस्पॉट जो है बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है जी। सो ये आपने यहाँ पे लिख दिया, इस तरह फ्लो डायग्राम बना लिया। उसके बाद अब आप बेसिकली नेक्स्ट चीज़ आपको जो बतानी है वो क्या है, वो है कि इंडिया में कौन से Biodiversity हॉटस्पॉट्स आपको देखने में मिलते हैं। सो आपको पता है यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, एक इंडिया का मैप बना सकते हो और बहुत ब्यूटीफुली जो है क्या कर सकते हो उसको दिखा सकते हो कि भाई इंडिया में कौन कौन से आपको बेसिकली Biodiversity हॉटस्पॉट देखने को मिलते हैं, है ना। तो इस तरह से आप दिखाओगे तो this will be basically will help you get better marks in your examination and एक इम्पैक्ट भी पड़ता है गाइस, ठीक है, एक इम्पैक्ट पड़ता है। It is going to help you again stand out from other people, बाकी लोगों से जो है आपको थोड़ा डिफरेंट दिखोगे एंड डिफरेंट जो है आपको मार्क्स भी मिलेंगे, ठीक है। तो कौन कितने टोटल Biodiversity हॉटस्पॉट्स है अपने पास, अपने पास टोटल चार है, मीन्स Biodiversity हॉटस्पॉट जो कि इंडिया का एरिया जिसमें आपको देखने को मिलता है, ठीक है जी। सो पहला Biodiversity हॉटस्पॉट का है आपका मोस्टली जो आपका हिमालयन रीजन है ये वाला, this is your like mostly Himalayas, ये वाला जो पोर्शन है this is your first Biodiversity hotspot. तो यहाँ पे आप बता सकते हो कि ये Biodiversity हॉटस्पॉट में इवन आप कुछ पॉइंटर्स लिख सकते हो यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे आपको क्या ये चीज़ आपको देखने को मिलती है, जैसे कि वन हॉर्न राइनोसरस आप लिख सकते हो, ठीक है जी, वन हॉर्न राइनोज आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पे। इसके अलावा जो है पिग्मे हॉग, अगर मैं बात करूँ तो पिग्मे हॉग इस तरह का जो है वर्ल्ड का सबसे छोटा ये आ, आ, जो सुअर है वो होता है, तो ये आप लिख सकते हो यहाँ पे। इस तरह की आप चीज़ें लिख सकते हो, पॉइंट आउट कर सकते हो, which shows your knowledge also and which is part of your question also, ठीक है जी। So this part, this part is there. और भी बहुत सारे एग्जाम्पल आप यहाँ पे लिख सकते हो, वेस्टर्न ट्रैगोपन लिख सकते हो आप, चीर पीजेंट लिख सकते हो, cheer pheasant is again important bird in Himalayas, तो आप ये लिख सकते हो यहाँ पे। देन सेकेंड आपका जो हॉटस्पॉट है ये आपका ये वाला रीजन है जिसमें कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया वाला पोर्शन, पूर्वांचल वाला पोर्शन आता है और आपका बर्मा वाला पोर्शन आता है, तो इसमें आप लिख सकते हो, इसे हम कहते हैं इंडो बर्मा रीजन, ठीक है जी, इंडो बर्मा रीजन। यहाँ पे आप लिख सकते हो, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती है, जैसे कि अगेन It is known for fresh water turtles, ठीक है जी। फ्रेश वाटर टर्टल्स आपको मिलता है, सॉफ्ट शेल टर्टल यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। या आप यहाँ पे जिंजर के बारे में बात कर सकते हो, जिंजर जो है यहाँ का नेटिव है। तो इस तरह के जो है आप चीज़ें यहाँ पे लिख सकते हो, can help you out. Then third जो आपका पोर्शन है, this is your Nicobar region, ठीक है जी। निकोबार रीजन जो है वो आपका it is part of Sundaland, ठीक है जी, सुंडरलैंड का पार्ट है, which include your, uh, uh, mostly Asian countries and part of your Nicobar region. तो this becomes your Sundaland portion. Then fourth portion जो है आपका, this is your Western Ghats along with Sri Lanka, Western Ghats along with Sri Lanka. तो this forms again very very high biodiverse area आपको यहाँ पे देखने मिलते हैं। बहुत सारे, अ, एम्फीबियंस, बहुत सारे रेप्टिलियन की स्पीशीज मिलती हैं आपको। आप कुछ अगर आप स्पीशीज लिखना चाहते हो तो this is like Nilgiri tahr के बारे में आप बात कर सकते हो। Then you can always talk about, uh, lion tailed macaque के बारे में बात कर सकते हो, है ना, नीलगिरी मार्टिन के बारे में बात कर सकते हो। तो बात नहीं करनी है, बस अगर आप थोड़ा सा पॉइंट आउट कर दोगे तो that will help you get better marks. I, like I think that will help you like at least जो बाकी एवरेज लोगों को मिलने होंगे उससे आपको एक मार्क ऊपर मिल जाएगा, एंड वो एक मार्क ही जो है हम लोगों के लिए इज मोर देन सफिशिएंट। अगर आप हर क्वेश्चन में से आधा एक मार्क ले लोगे ऊपर तो आपका इंटरव्यू का पक्का चांस बनेगा और इवन एग्रीगेट में जो है आप काफ़ी ऊपर नंबर पे आओगे, ठीक है जी। So that is how you can point it out, ठीक है। ऑलवेज, uh, अपना मैप बनाया हुआ जो है वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है जी। तो आप इस तरह से यहाँ पे लिख सकते हो गाइस, ठीक है। ओके, एनीवेज आज के क्वेश्चन के ऊपर आते हैं प्रैक्टिस के लिए। कौन से क्वेश्चन है इन टोटल अगेन चार पांच क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिखे हुए हैं। I want you people to write them out. आपको पता है नंबर 8427124143 डेडिकेटेडली काउंसलर आप लोगों के लिए बैठी हुई है जो कि आपके क्वेश्चंस को प्रोसेस कर रहे हैं, पीडीएफ आपके जो हैं वो आगे टीचर्स को फॉरवर्ड कर रहे हैं और वो टीचर्स जो है आपको चेक करके वॉइस नोट्स डाल रहे हैं, ठीक है जी। चलिए क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपका जो है, फर्स्ट क्वेश्चन इट इज कि with respect to climate change negotiation what is common but differential responsibility CBDR frequently used by countries like India, ठीक है जी। तो चार मार्क्स पे अगेन चार मार्क्स में मैंने बहुत बड़ा क्वेश्चन पूछ लिया है, बट यही एच एस में हम लोग देख भी रहे हैं कि भाई बड़े क्वेश्चन को छोटे, अ, जो वर्ड लिमिट है उसमें भी पूछा जा रहा है। तो आपको सी बी डी आर के बारे में बताना है। अगेन ये कॉप ट्वेंटी सेवन में अगर आपने पढ़ी होगी या वो वीडियो देखोगे सर की तो वहाँ पे आपको इसके बारे में काफ़ी डिटेल में मिल जाएगा इन्फॉर्मेशन। कॉप ट्वेंटी सेवन, ठीक है जी, common but differential responsibilities. Second question, write brief project note on the project of Secure Himalaya. So Secure Himalaya important project है, इसके ऊपर आपको एक ब्रीफ नोट निकलना है। अगेन चार मार्क्स के ऊपर एक क्वेश्चन है। Next question, discuss the role of forest right act, F R A act हम लोग इसे बोलते हैं, टू थाउजेंड सिक्स में पास हुआ था, या इसे हम लोग schedule, uh, tribes and other forest dwellers act भी बोल देते हैं, ठीक है। सो एफ आर ए एक्ट जो है आपका, इसने किस तरह से फॉरेस्ट ड्वेलर्स को एम्पावर किया है जो कि फॉरेस्ट लैंड्स में रह रहे हैं। ठीक है जी, 8 मार्क्स पे लिखना है आपको, क्वेश्चन अच्छा है और आपको लिख के दिखाना है। Next question is what is social forestry, how it can go, it can be a go to, how it can be a go to solution for sustainable development, की सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए जो है सोशल फॉरेस्ट्री किस तरह से एक गो टू सोल्यूशन हो सकता है। ठीक है, अगेन सर्च करो सोशल फॉरेस्ट्री के बारे में, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हिमाचल भी काफ़ी काम करता है इसके लिए, तो that is going to help you out. Last question is how one sun, one world and one grid project can enhance the viability of solar projects and reduce carbon footprints. ठीक है, अगेन जेनेरिक क्वेश्चन है बट करंट से लिंक्ड है कि वही one sun one world one grid जो है वो किस तरह से सोलर प्रोजेक्ट्स की वायबिलिटी बढ़ा सकता है और हमारे जो ओवरऑल कार्बन फुटप्रिंट्स है इनको रिड्यूस करने में हेल्प कर सकता है। 8 मार्क्स में लिखना है। So guys these were the questions for today. I hope आप इन क्वेश्चंस को लिखोगे एंड I am hoping कि आप लोग जो है you are going to again show your answer writing skill to us and as, as well as like, uh, get those important reviews from our teachers which can help you again get score, uh, score better in your HAS exam. ठीक है जी। So guys, uh, again put it in the comment box आप कौन सा चाहते हो, कौन से क्वेश्चन को मुझे सॉल्व करना चाहिए, and, uh, if you do again I'll go and I'll, I'll just next video के अंदर जो है मैं इसको सॉल्व करके दिखाऊंगा गाइस। ठीक है जी। So that is it for this particular session. Thank you very much. I hope you are getting those value addition points which we wanted, जिसके कारण सारथी मेन सीरीज चलाई गई थी गाइस। सो जो भी, uh, if you like this video share करो, ज़रूर करो, शेयर करो, एंड, uh, uh, जो लोग भी इसको जो है प्रिपेयर कर रहे हैं उनके साथ जो है you can discuss it out. Thank you very much, all the very best, bye bye.